कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बच्चों, तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी पहले सब्सक्राइब करो और फिर हम आज की कहानी शुरू करेंगे। अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मैं तुम्हारे लिए और नैतिक कहानियाँ कैसे बना सकती हूँ, इसलिए अभी कर दो। क्लिक क्लिक क्लिक। अच्छा चलो आज की कहानी शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक छोटा सा बच्चा नामक अर्जुन रहता था। अर्जुन बहुत ही जिज्ञासु और पढ़ाई में बहुत ही शौकीन था। वह रोज गांव के पुस्तकालय में समय बिताता था और नए नए किताबों को पढ़ता रहता था। एक दिन अर्जुन ने एक रहस्यमय पुस्तक को पुराने किताबों के बीच देखा। ये किताब दिखने में सामान्य थी, लेकिन उसका नाम था जादुई यंत्र की किताब। अर्जुन को बहुत रोचक लगा और वह उस पुस्तक को लेकर घर वापस गया। जब अर्जुन ने पुस्तक को खोला, उसने देखा कि इसमें अनगिनत जादुई यंत्र हैं जो किसी को भी किसी भी चीज को बना सकते थे। अर्जुन बहुत खुश हुआ और वह सभी यंत्रों को सीखने लगा। कुछ दिनों बाद अर्जुन ने अपने गांव को सुंदर बनाने के लिए एक विशेष यंत्र बनाया। इस यंत्र की मदद से उसने सभी को साथ मिलकर पेड़ पौधों को पौधारोपण किया और गांव को हरित बना दिया। गांव वाले बहुत खुश थे और उनका आभार अर्जुन की प्रति बढ़ता गया। किसी दिन एक साधु गांव में आया और अर्जुन के यंत्रों की कहानी सुनी। साधु ने अर्जुन को धन्यवाद दिया और उससे अपनी किताब जादुई यंत्र की किताब में से एक पन्ना देने का वादा किया। अर्जुन बहुत खुश हुआ और साधु की किताब को पढ़ने लगा। उसमें लिखा था कि जादुई यंत्र सिर्फ अच्छे कामों के लिए होते हैं और उन्हें सही तरीके से उपयोग करना चाहिए। इसके बाद अर्जुन ने अपने यंत्रों का उपयोग और भी बड़े सोच से करना शुरू किया। वह गरीबों की मदद करने, बच्चों को पढ़ाई में सहायक बनने और अपने गांव को और भी सुंदर बनाने में लग गया। अर्जुन का यह नया क्रियाशील रूप गांव को और भी प्रसन्न कर दिया। उसने सबको यह सिखाया कि जादुई शक्तियों का सही इस्तेमाल करके ही हम समाज में सुधार ला सकते हैं। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जब हम किसी शक्ति या सामर्थ्य का सही तरीके से उपयोग करते हैं तो हम समाज में सुधार ला सकते हैं और अपने आसपास के लोगों को भी सहायता कर सकते हैं। यह कहानी हमें यह भी बताती है कि हमें अपनी सारी शक्तियों का सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए और हमें दूसरों की मदद करने का उत्साह बनाए रखना चाहिए। चलो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।